हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G twenty four Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन का internet अगर नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का internet nahi chal raha hai तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है। हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में internet nahi chalta hai. तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर इस नेट ये सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग आपको टैप करनी है, ठीक है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर की साइड है reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है, ठीक है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अब आपको इसके अगले पेज में दोबारा से इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। आपको नहीं यहाँ पे थोड़ी देर में नीचे <coughs> नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन का जो internet nahi chal raha hai ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले मोबाइल फोन का internet आप चालू कर लीजिए। इसके बाद आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में आपको लेकर आ जाएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। अगले पेज में सबसे नीचे delete all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का जो internet की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके फोन का जो internet nahi chal raha hai प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।